हेलो फ्रेंड्स, मैं यासर एक बार फिर से मेरे YouTube channel Yasir online tips में आपका स्वागत करता हूं। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ ये सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आज मैं आपको बताता हूं कि fastag kya hai, ये काम कैसे करता है, इसके फ़ायदे और नुकसान क्या है। और हर गाड़ी का fastag का कलर अलग होता है। हर गाड़ी मतलब जैसे कि आपकी कॉमर्शियल व्हीकल है, मतलब टेम्पो है, तो उसका fastag अलग होगा, साइज़ वही होगा लेकिन उसका कलर अलग होगा। प्राइवेट कार है तो उसका कलर अलग, बस है तो उसका कलर अलग, ट्रक है तो उसका कलर अलग, जैसे वही टेम्पो है तो उसका कलर अलग। मतलब कि जैसे अपना सिम कार्ड होता है उस पर आप रिचार्ज करते हैं, मतलब आप मोबाइल रिचार्ज करते हैं, ठीक है, वो एक प्रीपेड है आपके दो महीना, तीन महीना, एक महीना ये आपका चलते ही रहता है। मतलब उसको एक बार रिचार्ज करने पे वो दो महीना या तीन महीने का जो भी उसकी वैलिडिटी है वो चलता ही रहता है। उसी तरह fastag भी एक प्रीपेड सिस्टम है, इसमें आपको रिचार्ज करना पड़ता है, जिस वजह से आप टोल से पास हो गए तो ऑटोमेटिकली उससे पैसे कटते जाते हैं। इसमें मिनिमम बैलेंस सब fastag, सब कंपनियों, जो कंपनी है, जो कंपनी से आपने fastag बाय किया है, सब कंपनी का अलग अलग सिस्टम है। सिस्टम मतलब कैसा सिस्टम है, मिनिमम बैलेंस रखने का सिस्टम की मैं बात कर रहा हूँ। आपने मान लीजिए एस बी आई में खोला तो तीन हज़ार, आपने इंडियन बैंक में खोला तो हज़ार रुपया मिनिमम जो कि आपको रखना पड़ता है, मिनिमम बैलेंस जिसको बोलते हैं। उसी तरह fastag में भी सब कंपनियों का अलग है। कोई कंपनी सौ रखने बोलती है मिनिमम बैलेंस, कोई डेढ़ सौ या तो फिर कोई दो सौ या फिर कोई ढाई सौ। तो आपके ऊपर है आप कौन सी कंपनी का fastag लेंगे, उसके अकॉर्डिंग आपको मिनिमम बैलेंस रखना है। fastag में जो आप ग्रे कलर का पैनल देख रहे हैं ये एंटीना है, मतलब इसमें चिप लगी होती है। जो आप किसी भी टोल के पास से आप गुजरेंगे तो ये चिप की मदद से पैसे वो कट करेगा आपके fastag में से, ठीक है। और जैसे कलर कोड आप देख रहे हैं, जैसे कि मैंने वीडियो में बताया हूँ कि हर गाड़ी मतलब कॉमर्शियल व्हीकल, मतलब टेम्पो, ट्रक, ये सब उन लोग ने सेग्रीगेट करके रखा है, सॉर्टिंग करके रखा है गवर्नमेंट ने कि कौन सी व्हीकल को कौन सा fastag, कौन से कलर का fastag देना है, ठीक है। तो चलिए अभी मैं आगे बढ़ता हूँ कि ये काम कैसे करता है। बहुत ही सिंपल है काम करने का तरीका। जैसे कि आपको पता है, जैसे कि मैंने एग्जाम्पल दिया मोबाइल का और सिम का भी, जैसे सिम कार्ड का दिया, वैलिडिटी का। सिम में पावर नहीं होता है, सिम आप मोबाइल में इंसर्ट करते हैं, उसी तरीके से फिर वो सिम के थ्रू हम किससे भी कोऑर्डिनेट करते हैं, बात करते हैं। लेकिन सिम इंपॉर्टेंट है, सिम में पावर नहीं है, पावर उसको मोबाइल देता है। जैसे कि मैं एग्जांपल अभी दे रहा हूँ कार्ड का और ए टी एम का, मतलब ए टी एम कार्ड का और ए टी एम मशीन का मैं अभी आपको एग्जाम्पल दे रहा हूँ।
ए टी एम कार्ड आप इंसर्ट करते हैं ए टी एम मशीन में, ए टी एम मशीन कार्ड को सेंस करती है, उसके बाद आप पैसे निकालते हैं। ए टी एम में कोई सेल नहीं होती, कोई पावर नहीं होता है, एक चिप होती है, आप ए टी एम में मशीन में डालते हैं तो सेंस करता है, उसके बाद आप उसमें से या तो पैसे निकालते हैं या फिर ए टी एम जैसी कैश डिपॉजिट मशीन में से पैसे डालते हैं अपने अकाउंट में। उसी तरह fastag काम करता है। जैसे कि मैंने एग्जाम्पल के लिए आपको ये बताया हूँ, कार्ड आपने इंसर्ट किया, आपने पिन डाला, सेंस किया, अमाउंट जो है विड्रॉ किया आपने, thank you. मतलब इसी तरह fastag भी काम करता है। fastag जो काम करता है ये रेडियो फ्रिक्वेंसी के थ्रू काम करता है। मतलब आप अगर आप किसी भी टोल से गुजर रहे हैं तो टोल पे आप बहुत काफ़ी सारे लोग टोल से गुजरे होंगे, तो अब आप दो साल में, लास्ट दो साल में आपने देखा ही होगा एक ई टी जी लेन बनाया है उन्होंने, या ई टी जी लेन बोलते हैं उसको या fastag लेन उसको बोलते हैं। मतलब वो fastag लेन ही हुआ कि मतलब फटाफट निकल जाओ, ठीक है। तो वहाँ पे कैसे होता है, जैसे आप fastag लेन से निकलोगे तो जहाँ पे वो टोल कलेक्ट करने वाला बैठा होता है टोल बूथ पे, वहीं पे ऊपर स्कैनर लगा होता है, जहाँ पे मैंने अभी एरो दिखा के आपको बताया है, ठीक है। और वहाँ पे अपनी गाड़ी की विंडशील्ड पे हमने fastag लगाया है, तो जैसे ही हम वहाँ से क्रॉस होते हैं तो जैसे ही हम रेडी वो जो स्कैनर है उसकी रेडार में हम आते हैं तो ऑटोमेटिकली वो अपने हमारे अपने fastag से वो पैसे या मनी डिडक्ट कर लेता है। मान लीजिए आप टोल प्लाजा से गुजर रहे हैं, उसका टोल है चालीस रुपया, आपके fastag में है दो सौ रुपया, वो ऑटोमेटिकली चालीस डिडक्ट कर लेगा, एक सौ साठ आपके fastag में बचेगा। ये इस तरीके से काम करता है। अभी मैं आपको ये बताता हूँ, एक किस्सा हुआ था जो एक हमारे पहचान वाले अंकल के साथ हुआ था। वो किसी की गाड़ी लेके बाहर गए थे। बाहर मतलब एक जो एक खपोली के पास एक टोल लगता है, महाराष्ट्र खपोली में एक टोल लगता है, ठीक है, जिसमें से दो या तीन लाइन उन fastag की थी, बाकी जो कैश की थी। गाड़ी पे fastag लगा था, लेकिन उन्होंने बोला कि दूसरे की गाड़ी है, क्यों ना अननेसेसरी उसके अकाउंट से पैसे कटेंगे, इससे बेटर है मैं गाड़ी जो है कैश वाली लाइन से ही निकालता हूँ और निकल जाता हूँ। तो जब वो कैश वाली लाइन में खड़े थे, वो ट्रैफिक में खड़े थे, तो आप देख रहे हैं, मैं अभी ये माउस है जो मेरा, अभी ये जो मेरा माउस है आप देख रहे हैं, तो मैं आपको बताता हूँ, राइट साइड में बराबर मतलब बगल वाली लाइन में fastag की लाइन थी और वो बाजू में उसके बराबर लग के कैश की लाइन थी, वो वो लाइन में खड़े थे। तो जैसे ही उनका नंबर आने वाला था, मतलब वो कैश दे के निकलने वाले थे, तो बाजू में fastag की लाइन थी, वो स्कैनर ने इनकी गाड़ी को स्कैन किया, जो गाड़ी का ऑनर था उसको मैसेज गया, उसने इनको कॉल किया, बोला भाई तू तो बोला खाली पनवेल तक ही जा रहा हूँ, ये तेरा खपोली के यहाँ पे ऑटोमेटिकली मेरे अकाउंट से पैसे कट गए हैं, तू पनवेल बोल के गाड़ी लेके गया था, बस यहाँ पे क्यों है? तो इस तरह जो फ्रॉड होने वाले जो सिस्टम थे या गाड़ियाँ चोरी हो जाती थी, fastag की मदद से ये काफ़ी कुछ आसान हो चुका है, जो कि नहीं होता है। तो fastag का ये एक डिसएडवांटेज है जो कि मैं इसके ज़रिए आपको बताना चाहता हूँ इसके ज़रिए कि ऐसा भी होता है कि भाई गाड़ी अगर वो स्कैनर के रेडार में आ गई है तो हमारे मतलब हमारे मतलब अब भले हम कैश वाली लाइन में तो भी हमारे अकाउंट से पैसे कट सकते हैं, मतलब fastag से पैसे कट सकते हैं। तो जो मिनिमम डिस्टेंस होना चाहिए, एक गाड़ी पास हुई जो उसके पीछे जो दूसरी गाड़ी होनी चाहिए कम से कम चौदह फीट का डिफरेंट होना, चौदह फीट का गैप होना चाहिए, चौदह फीट का डिफरेंट होना चाहिए। जब जाके एक गाड़ी निकलेगी दूसरी गाड़ी मतलब हमारी गाड़ी पास होगी तो फास्ट fastag का जो स्कैनर बराबर उसको सेंस करके बराबर दूसरी गाड़ी के दूसरी गाड़ी से पैसे कट करेगा। ये देखिए जैसे कि इसमें मैंने बताया कि यहाँ से ये जो fastag का जो स्कैनर लगता है यहाँ पे रेडियो फ्रिक्वेंसी निकली, मिनिमम डिस्टेंस एक गाड़ी पास हुई तो एक से दूसरी गाड़ी के बीच में चौदह फीट का डिफरेंस होना चाहिए, जब जाके ही बेटर होगा और प्रॉपर सिस्टम काम करेगा ये। तो इसके एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस क्या है मैं आपको बताता हूँ। काफ़ी आसान है, fastag खरीद लो, रिचार्ज करो, निकल जाओ, कोई टेंशन नहीं। आपका टाइम बचा, पैसा बचा, पेट्रोल बचा, खड़े रहने का खड़ा रहना नहीं पड़ा आपको लाइन में। सेफ है और सिक्योर पेमेंट ऑप्शन भी है। प्रोटेक्शन अगेंस्ट क्राइम, मतलब कोई चोर गाड़ी लेके जा रहा है, उसने fastag नहीं निकाला है, ठीक है, तो ऑटोमेटिकली किसी टोल प्लाजा से वो काउंट वो जा रहा है तो ऑटोमेटिकली आपको मैसेज आ जाएगा। इस अभी तो क्या हर गाड़ियों में जी पी एस आ गया है, मतलब इससे भी टेक्नोलॉजी दस गुना आगे, लेकिन फिर भी ये प्रोटेक्ट करता है काफ़ी आपकी गाड़ी को। और डिस्काउंट भी मिलता है अगर आप जा रहे हो किसी टोल से तो almost two point five percent का डिस्काउंट भी हमको कहीं ना कहीं मिल जाता है। डिसएडवांटेजेस क्या है, आप पास हो रहे हैं, उन्होंने बोल दिया किसी टोल से तो E T G FASTag line क्यों नहीं चालू है, तो भाई नेटवर्क हमारा बराबर नहीं है, नेटवर्क नहीं है, ठीक है। टेक्निकल इशू, सर आप आप खड़े हो गए, सर आपका fastag रीड नहीं कर रहा है, अब हम क्या करें, अब हम क्या करें, तो पैसा डबल दो, मतलब चालीस का अस्सी दो। अभी अभी मैं तो हुआ नहीं है मेरे साथ, लेकिन लोग ऐसा बोल रहे कि फेब से पंद्रह फेब के बाद fastag नहीं चलेगा तो डबल पैसा देना पड़ेगा। ओनरशिप इशू मतलब क्या है, एक आदमी ने गाड़ी बेच दिया, ठीक है, बेच के दूसरे ने दूसरे ने लिया, मान लो कि किसी घर वाले ने ही लिया, चाचा मामा रिश्तेदार दोस्त, तो वो पुराना fastag निकालेगा, अपना fastag लगाएगा। मतलब ऐसा नहीं है कि भाई ठीक है गाड़ी नाम पे तू कर लिया तो fastag भी तेरे नाम पे हो गया, ऐसा नहीं है। कितनी बार ऐसे भी किस्से हुए हैं जो कि मैं बता रहा हूँ आपको सर आपका fastag ऐसा हुआ है कि भाई टोल बूथ पे खड़े, सर आपका fastag रीड नहीं कर रहा है, आप एक काम कीजिए कैश दीजिए और जाइए। कितना कैश? तो चालीस रुपये हमने समझ लो टोल था, चालीस रुपया टोल दिया। आगे चलने के बाद मैसेज आने के लिए कभी कभी दस मिनट से एक एक घंटा, एक घंटा दो घंटा भी निकल जाता है, मैसेज नहीं आता है हमको, वैसा भी हुआ है, ठीक है, और होता ही है लोगों के साथ, ठीक है। तो सर आपका fastag रीड नहीं कर रहा है अभी, एक काम कीजिए आप कैश दीजिए जाइए। सामने वाले ने कैश दिया, निकल गए। जब वो आगे चला, कम से कम दस बारह किलोमीटर आगे गया तो उसको मैसेज आ रहा है और देख वो देख रहा है मैसेज आ रहा है, तो भाई चालीस रुपये तो fastag में से भी कट गए। अब वो दस बारह किलोमीटर आगे निकल गया, चालीस रुपये लेने तो रिटर्न तो नहीं आएगा वो। तो ये सब इशू हो जाता है fastag में। और कितनी बार तो ऐसा भी हुआ है, ये देखा है कि लोग रिचार्ज करके रख लेते हैं हज़ार दो हज़ार का। आ, मेरे कजिन के साथ ही हुआ है, गाड़ी खड़ी है उसकी बिल्डिंग में और अचानक पैसे कट गए हैं कुछ तीन सौ या चार सौ रुपये, लिख के आ रहा है कि खालापुर टोल प्लाजा। फिर उसने मेल डाला है कि भाई मैं तो यहाँ पे था नहीं, प्लीज़ आप मेरे पैसे रिटर्न करो। तो उन्होंने उससे कुछ टाइम मांगा था, बोले ठीक है हम बताते सर आपको। अभी मैं आपको बताता हूँ कि कौन सी गाड़ी में कौन से कलर का fastag लगेगा, ठीक है। कार, जीप, वैन, मतलब कोई भी प्राइवेट गाड़ी हो उसमें ये वायलेट कलर का ही fastag लगेगा, ये याद रखिए आप। दूसरी चीज़, fastag अगर आप लेते हो कोई भी कहाँ से भी, तो वो लोग क्या बोलते हैं, कार, जीप या वैन हो या फिर लाइट कॉमर्शियल व्हीकल हो, मतलब चार टायर वाली कोई भी कार या टेम्पो, उसमें सेम ये वायलेट कलर का ही टैग लगेगा। एक और एक्सपीरियंस मैं बताता हूँ, मैं एक पहचान वाले की टेम्पो है, ये मैं जैसे छोटा हाथी है वैसी, उसके लिए मैंने fastag इशू किया था, जो मैंने मेरी प्राइवेट कार के लिए भी किया था, तो सेम fastag मैंने उसके लिए भी इशू किया। आई सी आई सी आई बैंक वालों का कॉल आया, मतलब वो बैंक से इशू किया था कि सर आपका fastag इशू नहीं हो सकता क्योंकि आपकी जो है कॉमर्शियल व्हीकल है और आपने प्राइवेट व्हीकल का fastag इशू किया है। मैंने बोला भाई, उसको मैंने ऐसा जवाब दिया, बट मेरी गाड़ी क्लास फोर में ही आती है और बाकायदा fastag पे लिखा है, मतलब वेबसाइट पे, कि कार, जीप, वैन और एल सी वी, मतलब एल सी वी मतलब लाइट कॉमर्शियल व्हीकल का fastag सेम होता है। नहीं सर, उसका fastag अलग होता है, वो देखिए आप। मैंने देखा, उनको बताया, मैंने बोला ऑरेंज कलर का जो fastag है वो तो टू एक्सएल वाली गाड़ियों के लिए यूज़ होता है। उन्होंने बोला नहीं, जो टू एक्सएल वाली गाड़ियां हैं और जो लाइट कॉमर्शियल वाली गाड़ियां हैं वो दोनों fastag सेम है, मतलब उनके लिए fastag सेम लगता है। तो इसके लिए अगर आपको कभी fastag बनाना है, अगर आपकी टेम्पो है, तो आप टोल प्लाजा पे ही जाके बनाइए, वो लोग ही बेटर आपको बना के देंगे। फिर भी कॉमर्शियल व्हीकल के लिए मैं आपको बता दूं ऑरेंज कलर का fastag लगता है, लेकिन ये क्लास फोर में ही आती है, इसको लाइट कॉमर्शियल व्हीकल बोलते हैं। चलिए मैं आगे बढ़ता हूँ।
अभी मैं आता हूँ क्लास फाइव पे। क्लास फाइव की व्हीकल टू एक्सल वाली होती है। टू एक्सल वाली मतलब क्या, आप देखिए यहाँ पे टायर है, पीछे भी टायर है, और ये दोनों टायर एक दूसरे से एक रॉड से जुड़े हैं, मतलब एक एक्स, वो रॉड को एक्सल बोलते हैं, एक एक्सल से जुड़े हैं। आगे एक एक्सल है, पीछे एक एक्सल है, मतलब आगे टायर पीछे टायर, इसमें जो है एक्सल लगता है ये बड़ी बड़ी गाड़ियों में। तो इसके लिए आगे के टायर में पूरा एक रॉड है, एक्सल है, पीछे के टायर में एक और एक्सल, एक और रॉड है, मतलब वो एक्सल है। तो ये गाड़ी के लिए भी ऑरेंज कलर का fastag लगता है। चलिए मैं आगे बढ़ता हूँ। अभी ये बस है, ये ये जो इस अभी मैं पीछे आ रहा हूँ, ये क्लास फाइव था, ठीक है, टू एक्सल, ये भी टू एक्सल है, बट ये क्लास सेवन है। ये जो बस है, अब अब आपको कैसे पता कि भाई क्लास, आप बोलोगे इसमें भी दो एक्सल है उसमें भी दो एक्सल है, ऐसा कैसा क्लास सेवन क्लास फाइव, हमको कैसे पता चलेगा? अभी मैं आपको बताता हूँ। जो गाड़ी का वेट साढ़े सात हज़ार से बारह हज़ार तक है और वो टू एक्सल है, उसके लिए ऑरेंज fastag, जो भी है वेट पे है। नेक्स्ट में आया, ये गाड़ी का वेट बारह हज़ार से सोलह हज़ार तक है, जिस जो गाड़ी का सोलह हज़ार दो सौ मतलब वो गाड़ी जो है टू एक्सल ही है, उसके लिए ग्रीन fastag. आगे बढ़ रहा हूँ मैं। सेम चीज़, जो गाड़ी का वेट सोलह हज़ार दो सौ से पच्चीस हज़ार तक है, थ्री एक्सल, मतलब जैसे कि आप देख रहे हैं आगे आगे भी एक रॉड, मतलब एक टायर एक एक्सल जुड़ा है, यहाँ पे भी जुड़ा है, यहाँ पे भी जुड़ा है, ये बस में ऐसे ही जुड़ा है। सेम चीज़ ये ट्रक में भी जुड़ी है, सेम चीज़ ये ट्रक में भी जुड़ी है, ठीक है। तो इसीलिए इसमें लगेगा येलो कलर का fastag, ठीक है। अभी मैं आ रहा हूँ नेक्स्ट फोर एक्सल पे, जो गाड़ी का वेट पच्चीस हज़ार से ज़्यादा और छत्तीस हज़ार छः सौ तक है, उस गाड़ी के लिए पिंक कलर का fastag, यह है क्लास ट्वेल्व। सेम चीज़ अभी आ रहा हूँ मैं, ये क्लास फिफ्टीन जो कि नंबर वन पे आप देख रहे हैं, ये जैसे कंटेनर जैसी एक सेवन एक्सल की गाड़ी है, ठीक है, उसके लिए भी ब्लू कलर का fastag, ठीक है। अब जैसे जो ये नीचे जो दो आप देख रहे हो बुलडोज़र, आप जो देख रहे हैं नीचे दो, इसका fastag अलग है, इसके लिए ग्रे कलर का fastag है और ये क्लास सिक्सटीन व्हीकल में आता है। जाते जाते मैं आपको बोलना चाहूँगा, अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए कि नेक्स्ट वीडियो में किस टॉपिक पे बनाऊं। और एक चीज़ ज़रूर बोलूँगा आपको, आप वीडियो देखते हो आप सब यार, लाइक कमेंट और सब्सक्राइब नहीं करते हो, प्लीज़ कर दो यार, बहुत गलत बात है।